हेलो फ्रेंड्स, आज इलेक्ट्रोस्टैटिक का लेक्चर नंबर दो और आज पढ़ेंगे Coulomb's law. Coulomb's law की डिफिनेशन, Coulomb's law का फार्मूला, Coulomb's law की एप्लीकेशन पे क्वेश्चन, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन, इन सब पे न्यूमेरिकल्स लिए जाएंगे। So my name is Mohit and this is your favourite channel Smart Study. Headline लगाएंगे आज Coulomb's law. Coulomb's law क्या बताता है बच्चों? चार्ज के इंटरेक्शन के बारे में बताता है। अब चार्ज क्या होता है यदि आपको देखना है तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ मैंने charge, conservation of charge, quantization of charge की बेसिक चीज़ें डिस्कस की है। आज का लेक्चर ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। Coulomb's law ये बोर्ड में बहुत बार पूछा जा चुका है। Coulomb's law क्या होता है? Interaction of charge, how two charges interacted, यानी प्लस प्लस क्या करेगा? रिपेल करेगा। माइनस माइनस क्या करेगा? रिपेल करेगा। प्लस माइनस क्या करेगा? अट्रैक्ट करेगा। माइनस प्लस क्या करेगा? अट्रैक्ट करेगा। सवाल ये आती है कि कितनी फोर्स से अट्रैक्ट करेगा और कितनी फोर्स से रिपेल करेगा। इसी को कूलम्स ने समझाया है। इससे पहले इसकी डिफिनेशन देख लें। Coulomb's law states that force acting between two charges is directly proportional to the product of the charges and, and inversely proportional to the square of the distance. उन, उन दो, दो का चार्ज रहेगा उसका क्या होगा? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा और डिस्टेंस का क्या होगा? स्क्वायर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा। अब इसकी डिफिनेशन देखेंगे। सबसे पहले एक प्लस क्यू वन चार्ज ले लेते हैं और दूसरा प्लस क्यू टू चार्ज ले लेते हैं और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है? आर है। इसे हम वन मान लेते हैं, इसे हम टू मान लेते हैं। दोनों क्या प्लस प्लस है तो दोनों क्या करेगा? रिपेल करेगा। ये इसे किधर रिपेल करेगा? ये इसे इधर रिपेल करेगा। ये इसे किधर रिपेल करेगा? ये इसे इधर रिपेल करेगा। ये इस पर कितना फोर्स लगाएगा? प्लस क्यू चार्ज है जो प्लस क्यू वन पर कितना फोर्स लगाएगा? तो फोर्स ऑन टू, ये इस पर कितना फोर्स लगाएगा? तो force on one due to two, और ये इस पर कितना लगाएगा? तो force on two due to one. और, और, और इन दोनों का बीच में जो फोर्स लगता है वो हमेशा सेंटर पर लगता है, हमेशा सेंटर पर लगेगा फोर्स। इसी कारण ये इसे इधर रिपेल करेगा, ये इसे इधर रिपेल करेगा। यदि ये माइनस और प्लस होता है तो ये अट्रैक्ट करता है इधर और इधर। तो इसे इस, इसमें एक नोट देकर एक पॉइंट लिख लेंगे।
Force act along line.
Joining centre of two point charges.
इन दोनों का जो बीच में फोर्स लगेगा वो हमेशा सेंटर पर लगता है, इसी कारण ये सीधा सीधा क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, रिपेल करेगा, ना कि ये इस पर फोर्स लगाएगा तो ये इधर भागेगा और ये इधर भागेगा। ऐसा ही होता है हमेशा, जब फोर्स लगता है ये सेंटर पर लगता है। और ये दोनों चार्ज कैसा होना चाहिए, हमेशा पॉइंट चार्ज होना चाहिए। ये हमेशा कैसा चार्ज होना चाहिए, पॉइंट जैसा चार्ज होना चाहिए, ना कि ये बड़ा चार्ज। Coulomb's law बड़े चार्ज के लिए वैलिड नहीं है, इसलिए इसमें हम पॉइंट चार्ज के बारे में पढ़ेंगे सिर्फ। अब Coulomb's law ने हमें क्या समझाया था, जो फोर्स लगेगा फर्स्ट वाले पे, force on one due to two, वो हमेशा क्या होगा, इक्वल होगा किसका, तो force on two due to one, but equal in opposite direction. Opposite यानी इस यहाँ पर क्या होगा, नेगेटिव होगा। जब जब इसे हम मोड के फॉर्म में लिखेंगे तो क्या होगा, तो F is equal to the force on one due to two और force on two due to one, mode में देंगे तो हमें ये दोनों क्या आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा। नेगेटिव किसमें आ गया, पॉजिटिव में आ जाता है। अब इसकी डेरिवेशन देखेंगे क्या, इसने क्या कहा था, जो फोर्स है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसका, प्रोडक्ट ऑफ द चार्ज का। तो F is directly proportional to Q one और क्यू टू। और दूसरा क्या बताया था, फोर्स होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसका, डिस्टेंस ऑफ द स्क्वायर का। इसका इक्वेशन वन, ये इक्वेशन सेकंड। क्यू वन जितना ज़्यादा होगा फोर्स उतना ज़्यादा होगा, क्यू टू जितना ज़्यादा होगा फोर्स उतना ज़्यादा होगा। और डिस्टेंस जितना दूर पर इन दोनों का चार्ज रखेंगे उतना कम इंटरेक्ट होगा, उतना कम फोर्स लगेगा। और जितना आपस में रखेंगे उतना ज़्यादा इंटरेक्ट होगा, यानी उतना ज़्यादा फोर्स लगेगा। और कूलम्ब सर ने एक एक चीज़ और बताई थी क्या, force depend upon medium. Force किस पर डिपेंड करेगा, मीडियम पर। Force force depend upon medium. अब इन दोनों का कंबाइन करेंगे तो क्या होगा, क्या होगा, F is directly proportional to Q one Q two upon R का स्क्वायर। इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड को क्या किए हैं, कंबाइन किए हैं। और इसे जब प्रोपोर्शनल को हटाएंगे तो क्या आता है, एक कांस्टेंट आता है। तो F is equal to K Q one Q two upon R का स्क्वायर।
ये आया इसका फाइनल रिजल्ट आया। यहाँ पर क्या क्या, क्या होता है, कूलम्स कांस्टेंट होता है। क्या क्या है, कूलम्स कांस्टेंट होता है। ये किस पर डिपेंड करता है, ये हमेशा मीडियम पर डिपेंड करता है, डिपेंड्स ऑन मीडियम। एफ का फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक कितना आया, K Q one Q two upon R का स्क्वायर। जो कूलम्स कांस्टेंट होता है वो एयर, फ्री स्पेस और वैक्यूम के लिए क्या होती है, हमेशा सेम होती है। और जो वाटर में, अच्छा ऑयल में इसका, इसका कांस्टेंट बदल जाता है, इसीलिए उसके, उसे अगले लेक्चर में पढ़ेंगे। यहाँ पर एयर, फ्री स्पेस और वैक्यूम के लिए सिर्फ पढ़ेंगे। और के का क्या वैल्यू है, nine into ten to the power nine. और इसकी यूनिट क्या होगी, इसकी यूनिट यहाँ से देख लेंगे। फोर्स का क्या होता है, न्यूटन, फोर्स का न्यूटन, के का हम देखेंगे क्या आता है, और चार्ज का क्या होता है, कोलम इंटू कोलम, तो कोलम का स्क्वायर, और डिस्टेंस का मीटर में तो मीटर स्क्वायर, तो K equal to newton metre square पर कूलम स्क्वायर। इसकी क्या आ गई, यूनिट आ गई, इसकी कांस्टेंट की यूनिट आ गई। तो हम क्या लिखेंगे, newton metre square पर coulomb square.
For.
Air के लिए, फ्री स्पेस के लिए, वैक्यूम के लिए के का वैल्यू कितना आएगा, nine into ten to the power nine newton metre square पर कूलम स्क्वायर। इसकी एक वैल्यू और होती है के की, वो क्या होती है, इसे अगले लेक्चर में देखेंगे। K equal to one upon four pi epsilon naught होती है। एप्सिलॉन नॉट को क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस बोलते हैं। एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू कितनी होती है, eight point eight five into ten to the power twelve. इसकी यूनिट क्या होगी, coulomb square पर न्यूटन मीटर स्क्वायर। इसे अगले लेक्चर में देखेंगे इन नेक्स्ट लेक्चर। क्या था इक्वेशन सेकंड, क्या था, एफ क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसका, वन अपॉन आर का स्क्वायर का। इसे क्या बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं, इनवर्स स्क्वायर लॉ बोलते हैं। जब वन अपॉन आर स्क्वायर जब नीचे होता है इसी को क्या बोलते हैं, इनवर्स स्क्वायर लॉ बोलते हैं, इनवर्स स्क्वायर लॉ बोलते हैं। इसे आप समझेंगे ये क्या होता है, इसे अब ग्राफ के द्वारा समझेंगे। इधर इधर फोर्स हो गया, फोर्स और डिस्टेंस के बीच में ग्राफ बनाएंगे। आर, आर क्या हो जाएगा, सेपरेशन। ऐसे ऐसे डिस्टेंस बढ़ेगा वैसे वैसे फोर्स क्या करेगा, कमेगा। कितना गुना गुना कमेगा, कितना गुना बढ़ेगा, आर का स्क्वायर टाइम्स बढ़ेगा, आर का स्क्वायर टाइम्स घटेगा। जब हम आर को क्या करेंगे, डबल कर देंगे। जब आर को डबल कर देंगे तब फोर्स क्या हो जाएगा, चार गुना कम जाएगा, दो का स्क्वायर चार, चार गुना क्या हो जाएगा, कम जाएगा। इसका क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो F force decreases four times. तो न्यू फोर्स क्या होगा, एफ डैश क्या है, न्यू फोर्स, ये पहले वाला फोर्स चार गुना क्या हो गया, कम गया। जब हम आर को क्या कर देंगे, हाफ कर देंगे, तो फोर्स क्या हो, होगा, इंक्रीज हो जाएगा कितना, फोर टाइम्स। जब इसको हाफ करेंगे तो हाफ तो वो बने फोर, तो मतलब फोर इधर चल जाएगा तो कितना होगा, चार टाइम्स कितना हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। तो इंक्रीजेस फोर टाइम्स। तो नया फोर्स क्या हो जाएगा, F dash equal to four F. पहले वाला फोर्स का कितना गुना हो जाएगा, चार गुना क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। बहुत बार Coulomb's law को वेक्टर फॉर्म में पूछता है बोर्ड एग्जाम में। अब पढ़ेंगे Coulomb's law in vector form. ये जो निकाले थे F equal to K Q one Q two upon R का स्क्वायर, ये किस फॉर्म में है, ये स्केलर फॉर्म में है, ये स्केलर फॉर्म में है। अब हम इसी को देखेंगे वेक्टर फॉर्म में। वेक्टर फॉर्म में इसका क्या एक्सप्रेशन आता है, in vector
Coulomb's law in vector form. Coulomb's, Coulomb's law is expressed as.
अब इसे डेरिवेशन के थ्रू समझेंगे। प्लस क्यू वन चार्ज ले लिए, प्लस क्यू टू चार्ज ले लिए। अब बीच का डिस्टेंस कितना हो गया, आर, क्या आर मैग्नीट्यूड में से रखेंगे, ना कि सिर्फ आर रखेंगे। दोनों पॉजिटिव है तो दोनों एक दूसरे को क्या करेगा, रिपेल करेगा। ये इसे इधर रिपेल करेगा तो force on one due to two, इसे वन मान लेंगे, इसे टू मान लेंगे। ये इसे किधर रिपेल करेगा, इधर रिपेल करेगा, तो force on two due to one. ये, ये बीच का डिस्टेंस कितना, आर, आर का मैग्नीट्यूड है। जब जब इसका डायरेक्शन पूछेगा, इस, इस ये फोर्स इधर रिपेल करेगा इसका डायरेक्शन, तो बीच का डिस्टेंस क्या होगा, इसके लिए फाइनल ये हो गया और इनिशियल ये हो गया, तो R one vector minus R two vector, आइए इसे इधर रिपेल करेगा, इसके लिए क्या डिस्टेंस हो जाएगा, फाइनल ये हो जाएगा, इनिशियल ये हो जाएगा, तो R two vector minus R one vector. अब इसका फोर्स निकालेंगे, force on one due to two क्या आता था, K Q one Q two upon distance कितना है, आर का मोड का क्या होगा, स्क्वायर होगा। ये अभी किस फॉर्म में है, ये अभी स्केलर फॉर्म में है, हम मुझे वेक्टर फॉर्म में चाहिए। वेक्टर फॉर्म में रहने के लिए हम मुझे क्या चाहिए होता है, एक डायरेक्शन चाहिए होता है, और डायरेक्शन कहाँ से आता है, यूनिट वेक्टर से आता है। इसके लिए मुझे एक क्या चाहिए, यूनिट वेक्टर, और यूनिट वेक्टर कहाँ से आएगा, इसके लिए, इसके लिए क्या डिस्टेंस है। आप लोगों ने एक फार्मूला पढ़ा होगा, ए का यूनिट वेक्टर क्या होता है, A vector upon magnitude of A vector होता है। आर का मैग्नीट्यूड यहाँ पर क्या है, R one vector minus R two vector का मैग्नीट्यूड धर सकते हैं। ये, ये इसके लिए हुआ, और इसके लिए कौन कौन सा होगा, ये वाला होगा R two vector minus R one vector. तो यूनिट वेक्टर क्या निकल जाएगा इसके लिए, ये वाला निकल जाएगा। तो force on one due to two के लिए तो R one minus R two vector, force on one due to two equal to K Q one Q two upon mod R का स्क्वायर। ये भी किस फॉर्म में है, ये भी यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर के फॉर्म में है। अब इसे इस फॉर्म में एक्सप्रेस करेंगे तो क्या होगा, R one vector minus R two vector. यह भी यूनिट वेक्टर के फॉर्म में है, यह भी यूनिट वेक्टर के फॉर्म में तोड़ेंगे तो इस फॉर्म में लिखेंगे फिर इसे R one vector minus R two vector क्या क्या नीचे मैग्नीट्यूड, पहले क्या होता है यूनिट वेक्टर, फिर नीचे क्या होता है मैग्नीट्यूड। ये यूनिट वेक्टर में, ये यूनिट वेक्टर इसमें तोड़ें तो वेक्टर फॉर्म में टूटा, फिर इसे मैग्नीट्यूड के फॉर्म में किए, फिर इसे आगे बढ़ाएंगे तो K Q one Q two upon R को यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, फोर्स वन ड्यू टू टू के लिए ये लिख सकते हैं R one vector minus R two vector का स्क्वायर। आइए यहाँ पर सेम लिख देंगे R one vector minus R two vector upon R one vector minus R two vector का मैग्नीट्यूड, ये मैग्नीट्यूड के फॉर्म में था। फिर से force on one due to two equal to K Q one Q two. अब सिर्फ सॉल्यूशन, इसे सॉल्यूशन करने के बाद क्या आएगा, नीचे क्या है R one vector minus R two vector, ये दो इधर आ गया, दो यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, इसमें क्या आ जाएगा मैग्नीट्यूड में तीन आ जाएगा, दो एक तीन, और ये यहाँ पर लिख देंगे इसे R one vector minus R two vector, निकल गया। यही एक्सप्रेशन था फोर्स चार्ज फर्स्ट के लिए। अब चार्ज सेकंड के लिए निकालेंगे, इसे कंपेयर करके भी आप आसानी से कर सकते हो। क्या force on two due to one equal to, यहाँ पर भी सेम होगा K Q one Q two upon नीचे फोर्स टू चाहिए सबसे पहले, इसलिए R two vector minus R one vector, बाकी सब सेम। पावर में कितना थ्री, यहाँ पर भी R two vector minus R one vector. Force on two due to one, force on two हुआ ड्यू टू वन, यहाँ पर भी टू और वन, इसमें वन पहले वाला चाहिए था सेकंड से, पहला वाला सेकंड से, यहाँ पर भी पहले वाला सेकंड से हुआ। ये एक्सप्रेशन किसका हुआ, चार सेकंड का। ये आ गया वेक्टर फॉर्म में। अब हम कंपेयर करेंगे फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक का फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन से। चलिए आगे समझते हैं इसे।
Comparison with law of gravitation.
तो फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक अभी मैंने क्या, आपने क्या देखा, तो फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक क्या आया था, K Q one Q two upon R का स्क्वायर। और फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन क्या होता है, फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन यहाँ पर कांस्टेंट क्या होता है, जी आता है, और यहाँ पर चार्ज होता है, यहाँ पर क्या होता है, मास होता है, M one M two upon R का स्क्वायर। ये आप लोग नाइन्थ में पढ़ा होगा फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन।
यहाँ पर कांस्टेंट के का वैल्यू अभी आपने देखा क्या होता है, K is equal to nine into ten to the power nine. Unit क्या होती है, newton metre square per coulomb square. और जी की वैल्यू क्या होती है यहाँ पर, कांस्टेंट जी की वैल्यू कितना होती है, six point six seven into ten to the power minus eleven. इसकी यूनिट क्या होती है, newton metre square per K G square. अभी इन दोनों के बीच में क्या सिमिलैरिटी है अब वो देखेंगे। क्या सिमिलैरिटी, फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक और फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन के इन दोनों के बीच में क्या सिमिलैरिटी है, दोनों क्या फॉलो कर रहा है, इनवर्स स्क्वायर लॉ फॉलो कर रहा है। नीचे आर स्क्वायर है, यहाँ पर भी R square, one upon R का स्क्वायर, वन अपॉन आर का स्क्वायर दोनों में है। तो क्या लिखेंगे सबसे पहले,
फर्स्ट में both follow inverse square law. ये क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका, वन अपॉन आर का स्क्वायर का।
और दूसरा क्या होगा इसमें, इन दोनों का जो बीच में फोर्स लगेगा वो हमेशा क्या लगेगा, सेंटर पर लगेगा। चाहे यहाँ पर क्यू वन और क्यू टू चार्ज है, दो चार्ज है, हमेशा सेंटर पर लगेगा। चाहे यहाँ पर एम वन और एम टू कोई दो को मास है तो ये इधर किस पर लगाएगा, हमेशा सेंटर पर लगता है। इसी
लिए acts along line joining centre of bodies.
हमेशा क्या होगा, सेंटर पे लगेगा। और इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है वो भी देखेंगे। सिमिलैरिटी आप लोगों ने देख लिया क्या, पहला both follow inverse square law, दूसरा acts along the line joining centre of the body. अब इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है,
पहला देखेंगे क्या, जो फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक होता है ये हमेशा किस पर डिपेंड करता है, मीडियम पर। के डिपेंड्स ऑन मीडियम, ये अलग अलग मीडियम, मीडियम के लिए ये अलग अलग होती है। और फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन क्या होती है, जी इज यूनिवर्सल कांस्टेंट। ये हर जगह क्या होती है, एक जैसी होती है, ये बदलती नहीं है, लेकिन ये, अ, मीडियम के अनुसार क्या होती है, चेंज होती है। वाटर में कुछ और होगा, एयर में कुछ और होगा, इसकी के की वैल्यू क्या होती है, चेंज होती है, और जी क्या होती है, कांस्टेंट होती है सब सभी जगह। और इसकी दू, दू, दूसरी डिफरेंस क्या है वो भी देखेंगे। फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक होती है वो अट्रैक्टिव होती है और रिपल्सिव होती है, बल्कि फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन होती है वो हमेशा क्या होती है, अट्रैक्टिव होती है। तो F E can be attractive और रिपल्सिव, लेकिन फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन क्या होती है, हमेशा हमेशा अट्रैक्टिव होती है। तो force of gravitation is always attractive.
ये, ये, ये दोनों पॉइंट किसका हो गया, फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक का, और ये दोनों किसका हो गया, फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन का। अब एक न्यूमेरिकल कर लेंगे।
क्वेश्चन क्या है, find the ratio of force of electrostatic, uh, to force of gravitation for two electrons placed at some distance apart in the air, charge of electron. पहले क्या कर रहा है, रेशियो निकालना है फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक का फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन से। दो को कोई इलेक्ट्रॉन दिया हुआ है, वो कुछ डिस्टेंस पर रखा हुआ है और मीडियम क्या है, एयर है, तो चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होती है, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, आपको पता भी होगा। चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन कितनी होती है, minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या होती है, nine point one into ten to the power minus thirty one K G. और के की वैल्यू कितनी होती है, nine into ten to the power nine newton metre square पर कूलम स्क्वायर। और जी की वैल्यू कितनी होती है, six point six seven point six seven into ten to the power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर।
आइए देखते हैं इसे सॉल्यूशन। फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक क्या होती है, K Q one Q two upon R का स्क्वायर। फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन क्या होती है, G M one M two upon R का स्क्वायर। क्या है रेशियो में, यानी डिवाइड देंगे, यानी नीचे से नीचे कट जाएगा, आर से आर स्क्वायर कट जाएगा, तो क्या होगा आगे, force of electrostatic upon force of gravitation क्या बचा, K Q one Q two upon G M one M two. इसका सोल्यूशन करेंगे तो क्या होगा, के तो उतना ही होगा, और दोनों, अ, चार्ज, चार्ज क्या है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज है, दो, दोनों क्या है, इलेक्ट्रॉन ही है, तो चार्ज सेम होगा, तो क्यू का स्क्वायर कर दें। यहाँ पर जी मास की बात कर रहा है, तो इलेक्ट्रॉन पे कितना मास होता है, जितना इसका होगा जितना इस-, इसका होगा, क्योंकि दोनों इलेक्ट्रॉन ही हैं, तो एम का स्क्वायर कर दें। अब इसका वैल्यू रख देंगे, के का वैल्यू कितना है, nine into ten to the power nine, और चार्ज कितना होता है, one point six into ten to the power minus nineteen का स्क्वायर, और जी की value six point six seven into ten to the power minus eleven और मास कितनी होती है, nine point one newton to the power minus thirty one का स्क्वायर। इसे सॉल्यूशन करोगे तो कितना आएगा, force of electrostatic upon force of gravitation कितना आ जाएगा, ten to the power forty two आ जाएगा। इसे क्या पता लगा कि फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक है ten to the power forty two times क्या है, बिगर है, क्या है बिगर, ये अप्रोक्स कर, कर सकते हैं। तो force of electrostatic is greater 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 than कितना फोर्स, किससे, फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन से। Ten to the power forty two times क्या है, बिगर है, कौन, फोर्स ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक। अब देखेंगे क्या, अब लिमिटेशन देखेंगे Coulomb's law के क्या लिमिटेशन है, जो देखेंगे।
Limitation of Coulomb's law, इसकी पहली
लिमिटेशन क्या है, एक्सटेंडेड चार्ज के लिए वैलिड नहीं है। जैसे ये कितना बड़ा चार्ज हो गया, ये कितना बड़ा चार्ज हो गया, सरफेस पर चार्ज बिखरा पड़ा हुआ है दोनों पे, इतना बड़ा चार्ज आपस में है, इसलिए ये वैलिड नहीं। यदि इन ये दोनों चार्ज दूर दूर पे होता तो ये दोनों एक दूसरे के लिए क्या होता, पॉइंट चार्ज होता, तब वैलिड हो सकती थी। लेकिन ये दोनों बिगर बिगर चार्ज आपस में है, इसलिए वैलिड नहीं हो सकती है।
तो क्या लिखेंगे, valid only for point charges, ये सिर्फ पॉइंट चार्ज के लिए वैलिड है। और दूसरा पॉइंट क्या होगा, यदि दो चार्ज यदि रेस्ट पे है, both charge are at rest, ये तब वैलिड हो सकती है यदि दोनों चार्ज यदि रेस्ट पर है तब Coulomb's law के लिए वैलिड हो सकती है। यदि both charges are in motion तो ये Coulomb's law के लिए वैलिड नहीं हो सकती है। दो चार्ज यदि रेस्ट पर है तो वैलिड हो सकती है, यदि मोशन में दोनों चार्ज हैं तो वैलिड नहीं हो सकती है। और यदि एक चार्ज मोशन में हो और दूसरा एक चार्ज रेस्ट में हो तो ये वैलिड हो सकती है। हाँ, ये valid. Like the video, please do subscribe our channel and don't forget to press the bell icon.
हो सकती है।
मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन के साथ। Thank you.